ईश्वरीय सेवा के लिए अर्पित कर दिया और आज आप सभी के सामने सागर के रूप में हम सभी का मार्गदर्शन कर रहे हैं। आप सीनियर राजयोग टीचर हैं। उसके साथ साथ जो ब्रह्मा कुमारी संस्थान का भंडारा है, किचन है, जिसको हम प्यार से भोलेनाथ का भंडारा कहते हैं, जो हम सभी को तीनों टाइम एक सात्विक भोजन प्रदान करता है, भाई साहब आप उसकी देखरेख करते हैं। ना केवल इतना ही, आप विदेशों में भी जाकर के, जैसे America, New Zealand, United Kingdom, Fiji और साउथ अफ्रीकन कंट्रीज में भी जाकर के आपने भारत का और भारतीय संस्कृति का झंडा वहाँ पे बुलंद किया है। भाई साहब अपना प्रोग्राम टेलीविज़न में देते, इसका नाम समाधान है और आप सब इस प्रोग्राम के नाम से जानते होंगे भाई साहब को। और भाई साहब आज इस विषय पर प्रकाश डालेंगे जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है उसकी क्या शक्ति होती है। तो भाई साहब बस दो लाइन हम कहेंगे, शक्ति तो सूरज में भी होती है, किसी को जला देने की तो किसी को निखार देने की। तो आज हम भाई साहब से सुनेंगे अवचेतन मन की शक्ति। ओम शांति। धन्यवाद दीदी जी।
ओम शांति। पहले 3 मिनट डीप साइलेंस में बैठेंगे, अपने अंदर झांकेंगे।
हिम्मत का एक कदम बढ़ा, प्रभु मंजिल पर पहुंचा देंगे। सबका बोझ उठाने वाले, सबका बोझ उठाने वाले, तेरा भी बोझ उठा लेंगे। आ हिम्मत का एक कदम बढ़ा, प्रभु मंजिल पर पहुंचा देंगे। प्रभु को जिसने साथी माना, समझो उसने प्रभु को जाना। मुश्किल नहीं है कुछ भी उसको, शेष नहीं कुछ उसको पाना। भर के उमंगों से हाथ उठा ले, भर के उमंगों से हाथ उठा ले, प्रभु कंधों पे बिठा लेंगे। आ हिम्मत का एक कदम बढ़ा, प्रभु मंजिल पर पहुंचा देंगे।
ओम शांति। कैसा लग रहा है? आनंद सरोवर में आनंद है, परम आनंद, बहुत ज्यादा। दुनिया से दूर एक अलौकिक संसार में आप सभी हैं। आप जिस प्रोफेशन में हैं, जन सेवा में हैं, आप सभी को बहुत अच्छी तरह पता है इस संसार को इस समय स्पिरिचुअल पावर की बहुत जरूरत है। अध्यात्म शक्तियां आध्यात्म शक्ति को हम कहेंगे सहज भाषा में मन की शक्तियों को बढ़ाना, बुद्धि को दिव्य बनाना, इन दो चीजों की बहुत आवश्यकता है। पिछले 50 साल में हमने एजुकेशन का विकास होते देखा है। कितनी डिग्रियां मिलने लगी, कितने नए कोर्सेज चालू हो गए। हमें तो लोगों से पूछना पड़ता था, भाई इसका मीनिंग क्या है। बहुत ज्ञान बढ़ा पर विवेक शक्ति क्षीण हुई। सोचेंगे, बहुत ज्ञान बढ़ा पर सद्बुद्धि लोप हुई। ठीक है बात। मनुष्य का मन अति निर्बल हो गया। आप सबके पास डिप्रेशन और मानसिक रोगों के पेशेंट्स बहुत आते होंगे। मैंने 2018 में सुना था WHO की एक रिपोर्ट कि अब नेक्स्ट महामारी संसार में डिप्रेशन की होगी। बहुत सारे मानसिक रोग, उनके अलग अलग नाम आपकी भाषा में हैं। ये क्यों हुआ? एक बहुत बड़ा सीक्रेट आपके सामने मैं रख रहा हूं। आप में से कुछ लोगों को ज्ञात है, कुछ को नहीं होगा। <clears throat> आप आत्मा की बात यहाँ सुन रहे हैं। आत्मा एक चेतन शक्ति है, सब जानते हैं, क्योंकि आप लोगों को संस्कृत का ज्ञान, कुछ शास्त्रों का ज्ञान भी दिया जाता है। एक समय था जब आत्मा 100% पावरफुल हुआ करती थी। जन्म लिए, पुनर्जन्म हुए, जन्म लेते लेते आत्मा की वो डिग्री ऑफ पावर, वो कलाएं कम होती आई हैं। आपको एक सूक्ष्म रहस्य बता देता हूं जो एलोपैथी वालों के पल्ले तो नहीं पड़ेगा, पर आप सब उस पर रिसर्च करेंगे बहुत गहरी। आत्मा के आधार से ही गर्भ में शरीर का निर्माण होता है। केवल माँ बाप उसके जिम्मेदार नहीं हैं। आत्मा के वाइब्रेशंस क्या हैं, उसके संस्कार क्या हैं, उस आधार से भिन्न भिन्न अंगों का निर्माण होता है। आप जानते हैं कोई डेफिशिएंसी रह जाती है बॉडी में, बचपन से रह जाता है। आजकल तो बहुत केस आपके पास आते होंगे, बचपन से ही शुगर पेशेंट, बचपन से ही हार्ट में छेद, बचपन से ही विकलांग, बचपन से ही ब्रेन की गड़बड़ें। आत्मा की स्थिति से ही शरीर की स्थिति बनती है। अब जो रहस्य मैं आपको बताना चाहता हूं, जब आत्मा बहुत पावरफुल थी तब ब्रेन भी बहुत पावरफुल था, शरीर भी बहुत स्ट्रांग, परफेक्टली हेल्दी था। अब ऑन एवरेज मैं कहूंगा आत्मा की शक्ति 10 डिग्री पर आ गई है। बहुत कम लोग होंगे जिनकी 20 तक होगी। इस कारण सभी के ब्रेन बहुत वीक हैं और यही कारण है बहुत लोग सेंसिटिव, बहुत लोग टू मच इमोशनल, बहुत लोग बुरी बातों को जल्दी ग्रहण करते हैं, बहुत लोगों की सहन शक्ति, चैलेंजेस को फेस करने की शक्ति रहती नहीं है। मानसिक रोग बढ़ते जा रहे हैं, इस कारण दुख बढ़ रहा है। आपके पास बहुत लोग आते होंगे, नींद नहीं आ रही है। ये सब कारण मन कमजोर हो गया है, इस कारण से है। अब हमें अपनी शक्तियों को बढ़ाना है। राजयोग जो आपको यहाँ थोड़ा थोड़ा बताया जा रहा है, आज भी सवेरे कराया है, कल परसों भी होगा। हम सर्वशक्तिवान से अपने को जोड़ते हैं, वो है राजयोग। आत्मा और परमात्मा का मिलन ही योग कहलाता है। जब हम सर्वशक्तिवान से जुड़ते हैं तो हमारी मन की शक्तियां बढ़ती जाती हैं, क्योंकि उसकी सटिल एनर्जी हमें प्राप्त होने लगती है। यही एक तरीका है मन की शक्तियों को बढ़ाने का, और कोई दूसरा तरीका नहीं बचता। हमें राजयोग के अभ्यास से अपनी शक्तियों को बढ़ाना, जिसे शक्ति कहते हैं, माइट कहते हैं, वो हमारे मन में वास करती है। मन की शक्ति से ही तन की शक्तियां भी बढ़ती हैं। आप सब अच्छी तरह जानते हैं, मन कमजोर हो तो आपकी दी हुई सुंदर दवाई भी काम नहीं करती। मन पावरफुल हो, पॉजिटिव हो, छोटी सी चीज से मनुष्य ठीक हो जाता है।
तो मन में जितनी शक्ति है उसका 90% हिस्सा सबकॉन्शियस माइंड में रहता है। सबकॉन्शियस माइंड इंग्लिश का शब्द है, आप इससे परिचित हैं। हम सिंपल भाषा में इसको अंतर्मन कहते हैं, अंदर का मन। और इसके शब्द हैं अवचेतन मन, अर्धचेतन मन, आधा चेतन मन। तो चेतन ही है, पर जब वो आधा चेतन है तब उसको सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं। मन का एक हिस्सा मनोवैज्ञानिकों ने जो नाम दिया है अनकॉन्शियस माइंड, अचेतन मन। इसके बारे में ज़्यादा किसी को पता नहीं चला। एलोपैथी वालों ने थोड़ा बहुत काम किया इस पर, विदेशों से बहुत कुछ आया है ये, लेकिन हमारे भारत की प्राचीन परंपरा थी, प्राचीन ज्ञान भारत का है, आप सब जानते हैं बहुत अच्छी तरह, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं। सारी मेडिकल साइंस का बीज कौन सा है? आयुर्वेद। वो तो समय के अंतराल में इस पर लोगों ने ध्यान कम दिया, एलोपैथी का विकास हो गया, करोड़ों अरबों धन उस पे खर्च किया सरकारों ने, वो विकसित हो गया, तो थोड़ा पीछे पड़ गया था, अब फिर से उसका समय आ गया है। कई लोगों ने, जिनमें से रामदेव जी का नाम भी या काफ़ी आगे है, इसको बढ़ावा दे दिया बहुत। यही प्राचीन पद्धति है, इसमें ही मनुष्य गहराई में पहुंच के बीमारियों के बीज तक पहुंचकर उनको समाप्त कर देता है। मेरे पास बहुत, मुझे आयुर्वेद से बहुत प्यार है, मेरे पास बहुत सारे वैद्य आते रहते हैं नब्ज देखने वाले। अभी भी कोई आया, मुझे कोई आयुर्वेद की एक भारी दवाई ने रिएक्शन कर दिया थोड़ा, तो मैंने उसको दिखा अभी 3 दिन पहले, तो कहा कोई बीमारी नहीं है आपको, केवल एसिडिटी है। मुझे बहुत अच्छा लगा, और उसको इतनी अच्छी नॉलेज थी नब्ज की, <laughs> हम तो हैरान थे उसकी बात सुन सुन के। 5-7 ने दिखाया। तो एक परफेक्ट मेडिकल साइंस एलोपैथी, ये आयुर्वेद है, आप इसको बढ़ावा दे रहे हैं। इसमें मन की शक्तियों का बहुत बड़ा योगदान होता है। मैंने भी कुछ कार्य किए हैं, हालांकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, और सच बताऊं तो मैंने एक भी मेडिकल बुक नहीं पढ़ी है, पर काम बहुत कर दिया है। मैं सोचा करता था जिन ऋषियों ने आयुर्वेद का विकास किया वो कहाँ पढ़े थे? धन्वंतरी जी कहाँ पढ़े थे? कोई मेडिकल कॉलेज था क्या तब?
जानता है कोई कहां पढ़े थे, कौन सी यूनिवर्सिटी थी तब? था ही नहीं। जब एक साधक चित्त को शांत करके ध्यान में बैठता है, तब जो उसका सब्जेक्ट है जिस पे वो काम कर रहा है, उस तरह के इंट्यूशंस उसकी बुद्धि में आने लगते हैं। एक फिजिक्स का व्यक्ति यदि योगी भी हो, जब वो शांत होता है तो फिजिक्स की नई चीजें उसकी बुद्धि में आने लगेगी। इंग्लिश में इसको इंट्यूशंस कहते हैं, अंत प्रेरणाएं, अंत स्फुरणाएं। आप में से कुछ लोगों को मालूम हो, वर्तमान के सबसे बड़े साइंटिस्ट आइंस्टाइन, वो एक्चुअली तो उनके लिए खोलो भाई, उनके लिए मैंने भी पढ़ा था कि वो अपनी बेड पे मगन अवस्था में लेटे रहते थे और उनको न जाने क्या क्या दिखता रहता था। नए नए सिद्धांत दे दिए, एटम बॉम्ब्स, मिसाइल्स बनवा दिए। तो हम सब भी अपने अंतर मन में बहुत पावर भरेंगे। अब मैंने आपको एक बात कही, मन की शक्ति का 90% सबकॉन्शियस माइंड में वास करता है और ये सबकॉन्शियस माइंड तब एक्टिव हो जाता है। बहुत ध्यान देंगे, आपके काम आएंगी ये बातें जो मैं आपको कह रहा हूँ, आपके पर्सनल लाइफ के लिए, फैमिली लाइफ के लिए, आपके पेशेंट्स के लिए। दो समय पर हमारा सबकॉन्शियस माइंड पूरी तरह एक्टिव हो जाता है और उसका रीजन है, मन जब शांत हो तो सबकॉन्शियस माइंड फुल्ली जागृत।
जब हम सवेरे उठते हैं और जब नींद आ रही होती है, मन शांत होने लगता है, सबकॉन्शियस माइंड जग जाता है। उस टाइम जो संकल्प हम अपने मन को देंगे वो बहुत प्रभावकारी रूप से काम करेगा। एक सबके काम की बात आपको कह दूं, आप अपने पेशेंट्स को सिखाएंगे, रात के समय हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बहुत ज़्यादा हीलिंग पावर है, रोगों को ठीक करने की शक्ति। इसलिए सोने के समय यदि मन को ये थॉट्स दे दिए जाएं, बिल्कुल पॉजिटिव, जिसको अफर्मेशन कहते हैं, मेरी ये बीमारी ठीक हो गई है। मैं उदाहरण दूंगा आपको। तो मन की शक्ति दवाइयों के साथ सारी रात बीमारी को हील करेगी, ठीक करेगी। हमारे पास, हमारा भी हॉस्पिटल है, आपको पता ही है, ऊपर कैंसर के पेशेंट भी होते हैं और बाहर से भी मुझे लोग कांटेक्ट करते हैं। देखिए मन की शक्ति का कैसा जबरदस्त इफेक्ट होता है। डॉक्टर ने उन्हें कह दिया कैंसर इनक्योरेबल है, असाध्य रोग अब है, 3 मास ही आपका जीवन है, आगे नहीं जी सकते। परिवार वालों कह देते हैं भाई जाओ अब इनकी सेवा करो। मेरे पास आता है केस, मैं सोचता हूँ, मैं बहुत लोगों को एक चीज़ सिखाया करता हूँ, आप कोई भी बुरा नहीं मानना कि डॉक्टर की हर बात को स्वीकार न करो। बात तो खराब है थोड़ी, आप कहेंगे आप तो गलत प्रचार कर रहे हो। मैं उन्हें सिखाता हूँ, आपको डॉक्टर ने कहा कि 3 मास का ही जीवन है, आप उन्हें कह दो मैं 20 साल जी कर दिखाऊंगी, मुझे जीना है, मुझे जीना है, जीने का जज्बा मन में भर दो बहुत अच्छी तरह। और एक बहुत सुंदर चीज जो मैं आपको कह रहा था, जहां पर सबको चलना है, मैं बहुतों से प्रैक्टिस कराइए, बहुत प्रैक्टिकल चीज है। My cancer is cancelled. सोते वक्त 7 बार अभ्यास कर दो, मेरा कैंसर बिल्कुल ठीक हो गया है, कैंसिल हुआ और लोग जी रहे हैं, दवाइयों ने काम किया, मन की शक्तियां बढ़ी।
सोते समय हर मनुष्य इस चीज की प्रैक्टिस करे। मैं माइग्रेन के पेशेंट को बहुत कराया है, हार्ट में छेद हो गए उनको बहुत कराया है, ऐसे रोग घुटनों दर्द पे तो बहुत कराई है प्रैक्टिस। तो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो एक तो विजन की भाषा को समझता है और हमारे जो पावरफुल थॉट्स हैं उन्हें कमांड्स के रूप में स्वीकार करता है। माइग्रेन हो गया, बहुत तकलीफ हो रही है, रोने तक होता है, सिर दर्द असहनीय होता है, सोते समय ब्रेन को कमांड दे दो, मेरा कैंसर, मेरा माइग्रेन ठीक हो गया है, मेरा बीपी नॉर्मल हो गया है। बहुत काम आएगा। मन में बहुत शक्तियां हैं। अब दूसरी बात ध्यान से सुन लेंगे। हमारे हर संकल्प से एनर्जी पैदा होती है। बहुत काम आएगी आपको, ये चीज़ सबको सिखाना है। आपके पास बहुत लोग आते हैं, आप में भावना रखते हैं, आप जो कहेंगे लोग उसे दिल से एक्सेप्ट करेंगे। हमारे हर संकल्प से एनर्जी पैदा होती है। यदि कोई मनुष्य निगेटिव बहुत सोच रहा है, बात बीमारियों की नहीं, बात कोई भी समस्या आ गई है, परिवारों में झगड़ा होने लगा है, कोई और चीज़ हो गई है, अगर हम निगेटिव सोच रहे हैं तो निगेटिव एनर्जी पैदा कर रहे हैं, वो हमारे ब्रेन को जा रही है, उसके वाइब्रेशंस चारों ओर फैल रहे हैं। पॉजिटिव सोच रहे हैं, बहुत पावरफुल थॉट्स कर रहे हैं, तो वैसी एनर्जी हम पैदा कर रहे हैं। बहुत ध्यान देना है हम क्या सोच रहे हैं। आप लोग अपने पेशेंट्स के साथ एक चीज़ करते हैं, मुझे मालूम है। कोई पेशेंट आया, कितना भी भारी रोग से ग्रस्त है, आप उसे कहते हो ना ठीक हो जाओगे, उसे पॉजिटिव कर देते हो। अगर डॉक्टर कह दे, कई डॉक्टर ये गलती कर देते हैं, एलोपैथी वाले मेरे पास आते हैं, बहनें जो इलाज करा रही हैं, हमें डॉक्टर ने कह दिया इसका कोई इलाज नहीं दुनिया में, तो नेगेटिव एनर्जी पैदा होने लगी पेशेंट को। हमारे पास ही यहीं शांतिवन में एक युवक है, उसको पता नहीं पेट की कुछ यहाँ से यहाँ तक की ऐसी बीमारी हुई, केस 3 साल पहले का है, डॉक्टर ने कह दिया इसका मेडिकल साइंस में कोई इलाज नहीं है। मेरे पास आया, उसने अपना जीवन समर्पित कर दिया है, सेवा करनी है उसको। कहा भाई क्या करूं अब मैं? मैंने उसको अपनी ये स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस सिखाई और बहुत पॉजिटिव किया कि संसार में ऐसी कोई बीमारी नहीं जिसका इलाज ना हो, है या नहीं?
मन की शक्ति बहुत जबरदस्त है। अभी मैं उस टॉपिक को यहाँ नहीं ले रहा हूँ ज़्यादा जो मैंने उसको बताया, पर मैंने उसको पॉजिटिव किया, ब्रेन को एनर्जी देना सिखाया, इस हिस्से को एनर्जी देना सिखाया, और वो व्यक्ति जी रहा है। 3 साल तो हो गए, एनर्जेटिकली जी रहा है। उसके मन की निराशा समाप्त हो गई, यहीं रहता है। ऐसे बहुत सारे केसेज हम मन की शक्तियों से ठीक कर सकते हैं। तो याद रखेंगे, हर संकल्प से एनर्जी पैदा होती है, वो एनर्जी बाहर फैलती है, ब्रेन को जाती है और हमारे चारों ओर आभा मंडल बनाती है। हमारे चारों ओर एक बहुत सुंदर पावरफुल वायु ओरा रहता है, आभा मंडल रहता है। हम इस आभा मंडल को पावरफुल कर सकते हैं। बहुत साल पहले जब मैं इन चीज़ों का कम जानकार था, मैंने सुना हमारे यहाँ रशिया के लोग भी बहुत आते हैं, तब थोड़े थोड़े आए थे, कोई 50 लोग आए होंगे रशिया के। मुझे बताया हमारे यहाँ कर्लियन फोटोग्राफी चालू हुई है। कर्लियन नाम के एक वैज्ञानिक ने एक कैमरा बनाया है और उससे ओरा भी पता चल जाता है। ओरा जो मनुष्य के चारों ओर होता है उसका भी फोटो आ जाता है। मुझे दिखाए तो क्या बताया उन्होंने, उनमें एक डॉक्टर था कि ऐसा होता है कि मान लो यहाँ दर्द है किसी को तो यहाँ से ओरा कटा होगा, मान लो यहाँ तक ओरा है तो थोड़ा ऐसे जा रहा होगा। तो हम लोग क्या करने लगे, इस ओरा को परफेक्ट करेंगे तो वो दर्द ठीक हो जाएगा। मुझे बड़ा अच्छी लगी ये बात। यहाँ से मेरा जो चिंतन था मन की शक्ति के बारे में बहुत अच्छा शुरू हुआ। हम लोगों को ईश्वरीय महावाक्य सुनने का भाग्य मिलता है रोज। जिन्होंने ईश्वरीय ज्ञान लिया वो जानते हैं हमें भगवान ने पढ़ाया है। आपको शायद ये बात हमारी कल्पना लगे, but it's absolute truth. हमें बहुत सारे रहस्य मन की शक्तियों के बताए गए। मैंने अपना काम जो मन की शक्तियों पर चालू किया, बहुतों को वो पता नहीं। हमारे यहाँ एक स्पार्क डिपार्टमेंट है ऊपर ज्ञान सरोवर में, जिसमें मन की शक्तियों पर हमने रिसर्च का बहुत बड़ा काम शुरू किया था। मन की शक्तियों के द्वारा रोगों का निवारण, मन की शक्तियों के द्वारा समस्याओं का निवारण, मन की शक्तियों के द्वारा परिवार में जो संघर्ष चलता है उनका निवारण, मन की शक्तियों से जीवन में जो असफलता होती है उसको सफलता में बदलना, मन की शक्तियों के द्वारा जो मनुष्य बार बार हार का सामना करता है उसको जीत में बदलवाना, इस पे बहुत सारे कार्य हुए।
तो अनुभव हुआ कि हर संकल्प से एनर्जी पैदा होती है। एक बहुत सुंदर बात सुनी थी मैंने 40 साल पहले ईश्वरीय महावाक्यों में। समस्याएं क्या हैं? कि समस्याएं और कुछ नहीं, कमजोर मन की रचना है। मैंने सोचा अगर कमजोर मन से समस्याएं पैदा हो रही हैं तो शक्तिशाली मन उन्हें नष्ट भी करेगा। बहुत प्रयोग कराए और मैं आपको एक बहुत खुशी की बात सुना देता हूँ, छोटी सी बात। बड़े बड़े असाध्य रोग, अब मैंने आपको बताया मैं डॉक्टर नहीं हूँ, थोड़ा बहुत आप सबसे सुन के मुझे जनरल नॉलेज हो जाती है। जब माताएं खास आती हैं कि हमारे बच्चे को ऐसी बीमारी लगी है, मैं तो उनका नाम भी नहीं जानता हूँ, इंग्लिश नाम होते हैं, जिसका डॉक्टरों ने कहा दुनिया में कोई इलाज नहीं है, क्या करें, जवान बच्चा है, हमारा तो परिवार ही नष्ट हो गया। मैं उन्हें एक छोटी सी प्रैक्टिस बताई। देखिए, भारत में, हमारी कल्चर में, हमारे धर्मों में मंत्र शक्ति का पहले से ही प्रचलन रहा। और आपके आयुर्वेद में अगर तुलसी का पत्ता भी तोड़ा जाता था तो आज्ञा लेकर क्षमा याचना करके, कितनी सुंदर कल्चर थी हमारे देश की, हमारी मेडिकल साइंस की। अब मैं कहूँ मंत्र पढ़ के भी कुछ दवाइयों को चार्ज कर दिया जाता था। तो मैंने उन्हें एक सिंपल, अब उनको इतना ज्ञान भी नहीं था, मैंने उनको एक सिंपल बात सिखाई कि आप अपने बच्चे को कहो जैसे ही आँख खुले 108 बार लिखेगा वो, मैं बहुत शक्तिशाली आत्मा हूं, और सोने से पहले लिखेगा। मैंने उनको पानी को ऐसे ही वाइब्रेशन से चार्ज करने की विधि बता दी और 3 मास में बीमारी मुक्त। बहुत अच्छे ही अनुभव हैं। आप सब जानते हैं दवाइयों के साथ और हर संसार में हर चीज के साथ भावनाओं का बड़ा महत्व होता है। अभी 3 मास पहले यूपी से 6 माताओं का एक ग्रुप मेरे से मिलने आया। एक ने कहा, भाई जी ये जो माता है इसके अनुभव सुनो आप। उससे ज़्यादा एक्सप्लेन करना नहीं आता था। दूसरी ने उसका अनुभव सुनाया। कहा इसके पति 50 साल की आयु होगी, इसके पति को कोई बीमारी हुई, डॉक्टरों ने कह दिया कि कोई इलाज नहीं, अभी इसका जीवन आगे नहीं चलेगा। लेकिन उसने हिम्मत नहीं छोड़ी और अपने पति को पानी चार्ज करके पिलाया। पानी चार्ज करने की एक बहुत सुंदर विधि हम सिखाते हैं, वो बिल्कुल सरल है, क्योंकि पानी हमारे वाइब्रेशंस को तुरंत ग्रहण कर लेता है। पानी पे नज़र डालो, जो संकल्प आप चाहते हैं वो उसको देख कर कर दो, पानी में वो मेमोरी समा गई, जो पिएगा वो उसमें चली गई। उसने, उस भोली माता ने जो बिना पढ़ी लिखी है, ऐसा पानी चार्ज करके अपने पति को दिन में कई बार पिलाया और 3 मास में वो बिल्कुल ठीक हो गया। सारे गांव को पता था, अब सारे गांव को पता चल गया ये तो ठीक हो गया। कैसे किया? इसकी पत्नी ने किया है। अब गांव में जो भी बीमार हो उसके पास आने लगा कि वो पानी हमें पिलाओ। सच्ची बात बिल्कुल। और समय ऐसा, उसकी भावनाओं का प्रभाव ऐसा, जिसको वो पानी दे 5-7 दिन में वो व्यक्ति ठीक होवे। आसपास के गांव में पता चल गया कि यहाँ कोई माता है, पानी देती है, उससे बीमारियां ठीक हो रही हैं। लोग आने लगे। देखो भावनाओं का प्रभाव। आप सब क्योंकि आयुर्वेद से जुड़े हैं, आप इन बातों को बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं। एलोपैथी वाले तो हमसे प्रश्न पूछते हैं ये हो ही नहीं सकता, पर नहीं, मन की शक्ति का भिन्न भिन्न प्रयोग है। पानी को हमने दवाई बना दी, सुंदर संकल्पों के वाइब्रेशंस उसमें भरकर। ये कल्पना नहीं है। मैंने ये पद्धति एक जगह से सीखी थी, आपको उदाहरण बता देता हूँ। विदेश की कहीं स्पेन या फ्रांस की घटना थी। एक वैज्ञानिक लेडी को पैरालाइज हो गया, बहुत इलाज हो रहा था, एलोपैथी अब ठीक नहीं हो रही थी। किसी ने उसे कहा, उसकी फ्रेंड ने, कि जो चर्च है ना इधर, इसका जो पादरी है वो पानी देता है चर्च का, उससे रोग ठीक होते हैं। अब ये वैज्ञानिक कहा है सब, इससे कुछ नहीं होता, बड़े बड़े डॉक्टरों से मेरा इलाज नहीं हुआ, इससे क्या होगा। बीमारी बढ़ती गई। आखिर उसको कन्विंस किया उसके फ्रेंड्स ने कि पानी पी के तो देखो, बहुत लोग ठीक हुए हैं। उदाहरण दिए, ये ठीक हुआ, ये ठीक हुआ, ये ठीक हुआ। कहा अच्छा ले आओ। उसको पानी पिलाया गया 15-20 दिन, वो भी ठीक हो गई। वो ठीक होते ही पादरी के पास पहुंची, पानी में क्या मिलाते हो पादरी साहब? उसने कहा कुछ नहीं मिलाता, क्राइस्ट की मूर्ति के सामने देखो ये पानी रखा है, इसमें वाइब्रेशंस भर जाते हैं, लोगों को भावना हो गई है कि इसको पीने से हम ठीक होते हैं, तो भावना प्लस वाइब्रेशंस लोगों को ठीक कर रहे हैं। जब मैंने सुना तो मुझे कई रहस्य समझ में आ गए मनुष्य के।
तो हमारे मन में बहुत शक्तियां हैं। एक चीज और बता देता हूं, आप सबका ही सब्जेक्ट है, मैं उसका स्पेशलिस्ट नहीं हूं, मैं आपको कह चुका हूं। हमारे शरीर में 70% पानी है। आप जानते होंगे इस सृष्टि पर भी जो सागर है वो भी 70% है धरती पे। कितना गहरा कनेक्शन है उस प्रकृति और इस प्रकृति का, बहुत गहरा कनेक्शन है। और बता दूं छोटी छोटी बातें, मैं केमिस्ट्री में पढ़ता था तो उन दिनों 100 एलिमेंट खोजे जा चुके थे जब हम पढ़ते थे, अब से 55-56 साल पहले। फिर मेरा छोटा भाई, उसने भी एमएससी केमिस्ट्री से किया। मैंने पूछा भाई अब कितने एलिमेंट खोज लिए गए? 104। फिर अभी मैंने पता किया अभी अभी कि लगभग 108 तक पहुंच गए हैं। ये बहुत गहरे कनेक्शन हैं। इस संसार में 108 आत्माएं सबसे महान होती हैं और वही 108 तत्व इस सृष्टि पर उपस्थित रहते हैं। ये संपूर्ण प्रकृति हमसे जुड़ी रहती है। हमारा सबकॉन्शियस माइंड, उसको पहले तो हमें क्लीन करना है। हाँ, मैं आपको कह रहा था 70% पानी है इस शरीर में। बहुत काम आएगी आप सबको ये बात, और आप जानते हैं इस बात को। अनेक बीमारियां, साइकोसोमेटिक कहते हैं आपकी भाषा में, इधर से पैदा हो रही हैं। कोई ईर्ष्या द्वेष में है, कोई परेशान रहता है, कोई चिंताओं में जीवन जीता है, किसी के परिवार में झगड़े हो रहे हैं, मन अशांत है, तो शरीर की छोटी बीमारी विकराल रूप लेती जा रही है। है या नहीं? मन को खुश कर दो, मन को आनंदित कर दो, मन को पावरफुल बना दो, अनेक बीमारियां विदाई ले लेंगी। तो इसमें जो पानी है हमारे शरीर में, जब मनुष्य इधर गंदगी भरे हुए है, ईर्ष्या, द्वेष, निगेटिविटी, क्रोध, परेशानियां, तो ये पानी भी तो दूषित हो जाता है। होगा या नहीं? Water is very sensitive to our vibrations. सबसे ज्यादा ग्रहण शक्ति पानी में है। तो मैंने ये जानकर विचार किया कि अगर इस अंदर के पानी को प्योरीफाई कर दिया जाए तो बीमारियां ठीक होने लगेंगी। क्योंकि मैंने अपने यहाँ आने वालों के कई उदाहरण सुने। एक जगह में गया, बीदर है साउथ में, एक के घर में ठहरे थे, वो मारवाड़ी थे। वो बहन जी थोड़े दिन से राजयोग के मार्ग पर आई थी। मुझे बताया, मैं रोज 20 गोली खाती थी, राजयोग सीखा, ईश्वरीय ज्ञान लिया, मैं बहुत खुश रहने लगी, मेरी सारी गोलियां छूट गई हैं, मैं कोई गोली नहीं खाती। यह हमारे लिए बहुत अच्छी चीज थी कि मन अगर खुश है, खुशी जैसी खुराक नहीं है या नहीं? आपके ही सब्जेक्ट में ऐड कर देता हूं, जब मनुष्य का मन खुशी में डांस कर रहा हो तो ब्रेन में जो न्यूरॉन्स हैं वो भी डांस करने लगते हैं, एक्टिव हो जाते हैं और वहां से एनर्जी मिलती है बॉडी को, रोग समाप्त होने लगते हैं। इसलिए कहावत है, खुशी जैसी खुराक नहीं है। तो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बहुत पावर है, हम अपने लिए भी इसको यूज करेंगे और आपके पास बहुत लोग आते हैं, उन्हें भी आप इसका यूज सिखाएंगे। सवेरे जैसे ही आंख खुली, अब देखो कैसे यूज करेंगे, हम प्रैक्टिकल में प्रैक्टिस भी कर लेते हैं थोड़ी। ब्रह्म मुहूर्त में उठना आवश्यक है, आप सब उसके महत्व को जानते हैं। ब्रह्म मुहूर्त सवेरे का समय, सबको बहुत क्लियर हो। परमात्मा शक्ति, दैवीय शक्ति मनुष्य को बहुत कुछ देती हैं। अब आप कई जगह सुन रहे होंगे, हम तो इस सत्य को जानते हैं कि संसार में अनेक दिव्य शक्तियां अपना काम कर रही हैं। इस समय ये युग बदलेगा, सब कुछ बदलना है। अब जो हम संघर्ष संसार में देख रहे हैं, मैं तो समाचार बहुत कम सुन पाता हूँ, अभी 15 दिन से मैं थोड़ा खाली था, थोड़ा थोड़ा सुना। लोग कहते हैं इस संसार में तो राक्षस पैदा हो गए हैं बहुत, क्या क्या हो रहा है। पिछले एक हफ्ते में 4 साल की बच्ची, 5 साल की बच्ची, 3 साल की बच्चियों का यौन शोषण, कितनी गंदी बात है। तो हमारे मन में बहुत शक्तियां हैं। सवेरे ब्रह्म मुहूर्त में उठना ही है और क्या करना है। सवेरे आप उठे, सबकॉन्शियस माइंड जगा हुआ है। जो लोग देर से उठते हैं, आप में से कोई बैठा हो वो भी सुन लो, और उठते ही न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फोन शुरू कर देते हैं, व्हाट्सएप पे क्या क्या खजाना आया है, खजाना ही समझते हैं ना, समझ लें वो आंख खुली, सबकॉन्शियस माइंड जगा है, सारी बैड एनर्जी आपके मन में समाने लगी। ऐसा व्यक्ति कभी सुखी नहीं हो सकता, निरोग नहीं हो सकता। जो लोग देर से उठते, कई लोग 10 बजे उठते हैं सो के, संसार में सारी बैड एनर्जी भी जग गई है, उठते ही वो अंदर प्रवेश करने लगी। थोड़ी दिन में जीवन का हाल बिगड़ जाएगा। अब सवेरे हमें क्या क्या करना है, आप सभी भाई बहनों को करना है, क्योंकि पहले अपने को एनर्जेटिक बनाना होता है बहुत, अपने मन को बहुत पॉजिटिव, पावरफुल, बहुत हैप्पी, बहुत प्योर बनाना होता है। और जैसे आप सभी भाई बहनें संसार को बहुत कुछ दे रहे हैं, और बहुत कुछ देना है। मानव को मानवता सिखानी है, मनुष्य के अंदर जो देवत्व तो छुपा हुआ है उसको जगाना है आप सबको, क्योंकि आपकी बात लोग मानेंगे, मानते हैं। हर मनुष्य के अंदर देवत्व है। हम देवों की संतान हैं। हमारे पास जो इतिहास है वो तब का है जब हम देवता की स्थिति से नीचे उतर आए थे। देव जब हम थे तब का इतिहास, तब की कल्चर का हमें ज्ञान नहीं है। इस भारत में कभी देव कल्चर थी, और आप सभी को ये रहस्य यहाँ पता चल जाएगा बहुत अच्छी तरह। सतयुग त्रेता युग में हम सभी, आप सभी देवी देवता थे, नीचे उतरते आए हैं। वो देवत्व अभी भी हमारे अंदर भरा हुआ है, अगर उसको एक्टिवेट कर दिया जाए तो इस संसार की अनेक समस्याएं लोप हो जाएंगी। वो राजयोग से होगा। एक बात। दूसरी बात, आप सभी को यहाँ बहुत अच्छी तरह ज्ञात हो गया होगा, भगवान से हमारा क्या नाता है? उत्तर देंगे। क्या लगता है वो आपका पिता? पक्का? कौन कौन समझते हैं वो हमारा पिता है? Very good. अब देखिए, टाइगर का बच्चा क्या होगा? बोलो क्या होगा? आप भी तो टाइगर हैं, बोलो जरा, टाइगर का बच्चा सर्वशक्तिवान है हमारे परम पिता। मैं उसको एक और नाम देता हूं, he supreme source of energy. सबको एनर्जी वहीं से मिलेगी। ऑलमाइटी है वो, ऑल पावरफुल। तो उसके बच्चे क्या होंगे? टाइगर का बच्चा तो टाइगर हो गया, और सर्वशक्तिवान के बच्चे मोस्ट पावरफुल, हम उसको यहाँ नाम देते हैं मास्टर सर्वशक्तिवान, अर्थात मोस्ट पावरफुल। आप इस सत्य को स्वीकार कर लें कि हम बहुत शक्तिशाली हैं, हम कमजोर नहीं हैं। सिर पकड़ के कोई नहीं बैठेगा, अब क्या करूं, हाय भाग्य साथ नहीं दे रहा, मर गए हम तो। संसार में आप देखते होंगे, मेरे पास तो बहुत लोग आते हैं, भय, फियर बढ़ता जा रहा है। कल ही बहुत बड़ा आदमी एक हमारा ऊपर ज्ञान सरोवर में बड़ा प्रोग्राम चल रहा है, 500 लोगों का, VIP हैं सब। उसकी पत्नी बीमार हो गई, ज़्यादा बीमार हो गई, 1 साल लग गया ठीक होने में। अब वो भय से ग्रसित है, अति भयभीत, अनचाहा भय उसको मार रहा है, सता रहा है। कल मैंने उसको छोटी छोटी विधि सिखाई। तो हम भगवान के बच्चे हैं, बहुत पावरफुल हैं। यही कल मैंने उसको सिखाया था। जगो, अपनी चेतना को जगाओ, we are most powerful, हम कमजोर हैं ही नहीं। मनोविज्ञान कहता है कि मनुष्य के अंदर बहुत सारी शक्तियां हैं, वो सोई रहती हैं, उन्हें जगाओ। जगाने का तरीका सुन लें आप। सवेरे जब उठें, जब सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव है, आप 5 बार संकल्प करेंगे, मैं सर्वशक्तिवान की संतान बहुत शक्तिशाली हूँ। आपकी शक्तियां जग जाएंगी और शक्तियां जगते ही आपका जीवन, आपका प्रोफेशन कुछ और होगा, क्योंकि शक्तिशाली व्यक्ति के चारों ओर, अटेंशन से सुन लेंगे, जो व्यक्ति शक्तिशाली है सफलता उसके चारों ओर घूमती है। आप किसी को दवाई देंगे ना और बस ये कहेंगे कि बस ये खा लो आप ठीक हो जाओगे, आपके शब्दों में सिद्धि आ जाएगी और वो व्यक्ति ठीक होगा। मेरे पास तो वंडरफुल अनुभव लोगों के आ रहे हैं। तो मैं बहुत शक्तिशाली हूं, मैं भगवान की संतान हूं, वो भाग्य विधाता है, मैं भी बहुत भाग्यवान हूं, मैं बहुत सुखी हूं। सवेरे उठकर ये संकल्प सभी को करने हैं कल से। कल मैं ही आऊंगा आपके पास 4 बजे, आप सबको ये संकल्प करने हैं, उठते ही कर लेना, क्योंकि उठते ही हमारा सबकॉन्शियस माइंड बहुत एक्टिव रहता है। और ध्यान से सुन लें, 10 मिनट एक्टिव रहता है, उसमें पहले 5 मिनट बहुत काम के, 3 मिनट और ज़्यादा इम्पोर्टेंट, पहला मिनट मोस्ट इम्पोर्टेंट और पहला थॉट आपके भाग्य को बदलने वाला। जैसे ही आपकी आंख खुली, अपने परम पिता को गुड मॉर्निंग करना शुरू करना ये चीज। आप उठे, शिव बाबा गुड मॉर्निंग, नमस्ते, भक्ति में नमन करते आए, अब प्रैक्टिकल में कर लेना और फील करना, हमारे नमस्ते करते ही उसका आशीर्वाद का हाथ मेरे सिर पर आ गया। Feel it for half a minute. बहुत सुंदर आशीर्वाद का अनुभव। और फिर संकल्प करना, मैं भगवान की संतान बहुत शक्तिशाली हूं। करो, अभी करें। समझ लो सवेरा है, हम नींद से उठे हैं। शिव बाबा गुड मॉर्निंग, आपको सच्चे दिल से हमारा नमन स्वीकार हो। उसका आशीर्वाद का हाथ हमारे सिर पर आ गया। सच्चे मन से संकल्प करें, मैं भगवान की संतान मोस्ट पावरफुल हूं, मैं बहुत शक्तिशाली हूं, मैं बहुत भाग्यवान हूं, मैं बहुत सुखी हूं, मेरे साथ सब कुछ बहुत अच्छा होगा। सफलता तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। ओम शांति। सवेरे उठते ही सभी को अपने को चार्ज कर देना है। जो लोग देर से उठते हैं वो तो उठते ही टेंशन में आ जाते हैं, देर हो गई, पहला ही संकल्प देर हो गई। जल्दी उठेंगे, अपने लिए टाइम मिलेगा, अपने को चार्ज करें, कुछ सुंदर अभ्यास कर लेना, मन की शक्तियों को इस तरह बढ़ाना है। सब्जेक्ट बहुत बड़ा है।
बहुत शक्तियां हैं हमारे पास, हमारे अंतर मन में छुपी रहती हैं। मनुष्य को अपने को देखने का मौका नहीं मिलता। वो तो या तो कार्य व्यवहार में या दुनिया की टेंशन में या समस्याओं से लड़ते जूझते रहते हैं, इसलिए अपनी शक्तियों की ओर ध्यान ही नहीं जाता। कुछ भी आपके जीवन में हो रहा है, आप यूज करके देखना। ध्यान से सुन ले मेरी बात। मैं भगवान की संतान बहुत शक्तिशाली हूं, मेरे साथ सब कुछ बहुत अच्छा होगा। सवेरे चार्ज कर दो इस थॉट से अपने को, सारा दिन आप अच्छा पाएंगे। अनुभव करें मैजिक ऑफ थॉट्स। आपको सफलता नहीं मिल रही, बहुत डॉक्टर्स के साथ हो जाता है। संकल्प कर दे, मैं भगवान की संतान बहुत भाग्यवान हूँ, सफलता तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। आज जो भी पेशेंट मेरे पास आएगा प्रसन्न और ठीक होकर उम्मीद लेकर जाएगा। जो सोचेंगे वही पाएंगे। एक का अनुभव सुना देता हूं। महाराष्ट्र में मालेगांव एक शहर है, नाम गांव है पर है बड़ा शहर। एक आई स्पेशलिस्ट सर्जन, कुछ एक दो केस उससे बिगड़ गए, पेशेंट आ ही नहीं रहे। मेरे पास आए, घटना 10 साल पहले की है, तब मैं एक्सपेरिमेंट शुरू किए थे। मेरे पास आए कि भाई ऐसा केस हो गया है, ऐसी झंझट हो गई है, बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोला है जहाँ बहुत पेशेंट आते थे रोज 100-100, वहाँ कोई नहीं आ रहा, बदनामी हो गई है। मैंने उन्हें कहा आप सवेरे उठकर 108 बार लिखा करो, मैं भगवान की संतान बहुत शक्तिशाली हूँ, सफलता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। मैंने उन्हें बताया बुरे दिन आते हैं जीवन में, don't mind, पास हो जाते हैं, अच्छे दिन आपके आ रहे हैं। हमेशा पॉजिटिव थॉट रखना, मेरे अच्छे दिन आ गए हैं, मेरे अच्छे दिन आ रहे हैं। उसको इतनी लगन लगी कि वो अगले दिन सवेरे 2 बजे उठे और 2 से 5 बजे तक उन्होंने ये अभ्यास लगातार कर दिया। और जब 10 बजे उसके घर ऊपर नीचे बहुत बड़ा हॉस्पिटल, बहुत बड़ी बिल्डिंग है, मैं भी गया वहां। जब नीचे पहुंचे तो 25 पेशेंट बैठे थे।
उन्होंने अपना अनुभव सभा में सुना है, आप जैसी सभा में। मुझे भी बड़ी खुशी हुई कि देखो ये तो प्रभु जी इन पे राजी हैं। एक ही झटके से 3 घंटे में इनका बिगड़ा हुआ भाग्य संवर गया। तो हम वही सोचेंगे जो हम चाहते हैं। सवेरे उठकर खास जब हमारा सबकॉन्शियस माइंड जगा है, हम वो संकल्प अपने मन को दे दें जो जीवन में हम चाहते हैं। जब हमने एक्सपेरिमेंट ये शुरू कराए अब से 30 साल पहले, तो एक छोटा सा प्रयोग इंटरनेशनली शुरू कराया था। हमारे पास 300 का ग्रुप था ऊपर ज्ञान सरोवर में, विदेश के बहुत सारे भाई बहने थे। देखिए क्या किया सबने, मेरा आज का दिन ऐसा होगा, 5 पॉइंट प्लान लिख दिया डायरी में, मेरा आज का दिन ऐसा होगा। रिजल्ट बहुत सुंदर आने लगे पहले ही दिन से। सबकॉन्शियस माइंड का ऐसा जादू हुआ कि 5 पॉइंट में से 3 सफल होते दिखे आज ही। प्रैक्टिस की, वही होने लगा। जैसे आज मेरा दिन खुशियों में बीतेगा, आज मेरा दिन सफलताओं में बीतेगा, आज जो भी पेशेंट मेरे पास आएगा राहत और आशाएं पाकर जाएगा, आज मेरे परिवार में बहुत खुशहाली होगी। ऐसे ऐसे आज मेरा चित्त बहुत शांत रहेगा, आज का मेरा जीवन विघ्नों से मुक्त रहेगा। बहुत अच्छे अच्छे अनुभव आप करेंगे। मेरे पास तो बहुत अच्छे अच्छे, एक व्यक्ति दिल्ली का, थोड़ा अच्छा वीआईपी, 35 साल से कोई केस चल रहा था। 35 साल का मेरे पिताजी लड़ते आ रहे थे, अभी मेरा नंबर है, पता नहीं कब तक चलेगा। कहा क्या करूं? मैंने उन्हें ये सबकॉन्शियस माइंड की विधि सिखाई। विजन भी इसमें दिया जाता है। विजन की एक बात सुना देता हूँ और आप हैरान होंगे। 10 दिन के बाद उसे डेट मिली और जजमेंट उसके फेवर में हो गया। हमारे हॉस्पिटल में अब एक अच्छे केस पर आप ताली बजा देना, फिर समाप्त करते हैं। हमारे ऊपर ग्लोबल हॉस्पिटल में दिल्ली की एक 30 साल की बड़ी लड़की आई, जो अच्छी इंजीनियर थी तब भी, उसको दोनों पैर नम हो गए, अब वो चल ही नहीं रही थी। उसने मुझे बुलवाया, मैं गया उसके पास। अब सोचें आप, 30 साल की यंग लड़की कितनी निराश होगी जीवन से, अब मेरा क्या होगा।
उसका वहाँ हमारे यहाँ मैग्नेटिक थेरेपी है, आयुर्वेद है, मसाज, पंचकर्मा है, वो सब चला। मैग्नेटिक थेरेपी के लिए खास वो आई थी यहाँ। मैंने उसको ये मन की शक्तियों के प्रयोग सिखाए और उसको कहा एक विजन बनाओ। विजन का क्या महत्व है आप देख लें कि 3 मास के बाद मैं दिल्ली की सड़क पर दौड़ रही हूँ, जॉगिंग कर रही हूँ। विजन बना दो, उठते ही, सोते और उठते, और आपको खुशी होगी कि 3.5 मास में वो आराम से सड़क पर दौड़ी हुई जा रही थी। मन की शक्तियां बहुत ज़बरदस्त हैं। आप इसको अपने लिए, अपने परिवार के लिए, पेशेंट्स के लिए, किसी भी समस्या के लिए यूज करें। भय के पेशेंट आपके पास आते हैं, सिखा देना, सवेरे उठते ही रोज 7 बार याद करें, मैं भगवान की संतान बहुत पावरफुल हूँ, निर्भय हूँ। कॉन्फिडेंटली मैं बहुत पावरफुल हूँ, निर्भय हूँ। हजारों साल का छुपा हुआ भय भी भाग जाएगा। तो हमारे मन बहुत शक्तियों से भरा हुआ है, वो सब भंडार आपके इधर ही है, उसको एक्टिवेट करेंगे, उसे यूज करेंगे, जीवन आनंद विभोर हो जाएगा। Thank you very much. Om Shanti. 1 minute deep silence में बैठ के समाप्त करते हैं। चलें सभी अपने अंदर। मैं आत्मा बहुत शक्तिशाली हूँ, सर्वशक्तिवान की संतान हूँ। फील करेंगे ऊपर से, परमपिता से, सर्वशक्तिवान से, शक्तियों के वाइब्रेशंस, शक्तियों की किरणें मुझ में समा रही हैं। ओम शांति।
ओम शांति। सभी एक हाथ की ताली से आदरणीय सूरज भाई जी का क्या करेंगे दिल से धन्यवाद। देखिए, वो सूरज तो सुबह उगता है, दिन में ढल जाता है, पर हमारे आदरणीय सूरज भाई जी तो निरंतर जो है विश्व को प्रकाशित करते हैं। ऐसे सूरज भाई जी के लिए।